क्या Aadhar card को वोटर आईडी कार्ड से लिंक करना सही है? क्या इससे फर्जी वोटिंग रुक जाएगी? क्या है Aadhar card और वोटर आईडी कार्ड को लिंक करने के फायदे और क्या हैं इसके सबसे बड़े नुकसान? हेलो दोस्तों, मैं हूं सुमित चौहान और आप देख रहे हैं the news beak. ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि इस समय देश में कुछ ऐसा हो रहा है जिससे आपके वोट देने के अधिकार पर असर होने वाला है। ये भी हो सकता है कि आप में से बहुत सारे लोग वोट ही ना दे पाएं, इसलिए ये वीडियो पूरा देखें। तो आइए शुरू करते हैं। पिछले हफ्ते संसद में चुनाव कानून संशोधन बिल दो हज़ार इक्कीस पास हुआ है। अब राष्ट्रपति की मंजूरी मिलने के बाद इस कानून को लागू कर दिया जाएगा। मोदी सरकार ने इस कानून में आपके बारह अंकों के Aadhar card और वोटर आईडी को जोड़ने का प्रावधान किया है। जिस तरह से आपने अपने PAN card, mobile number, ration card और बैंक खाते से आधार को लिंक कराया है, उसी तरह अब आपको अपने वोटर आईडी कार्ड को भी आधार के साथ जोड़ना होगा। सरकार कह रही है कि इससे फर्जी वोटिंग को रोकने में मदद मिलेगी। Aadhar card को वोटर आईडी से लिंक करने पर बायोमेट्रिक के जरिए मतदाता की पहचान करना आसान हो जाएगा और इससे फर्जी वोटर चुनाव में वोट नहीं डाल पाएंगे। लेकिन क्या ऐसा सचमुच होगा? सुनने में तो मोदी सरकार का ये कदम काफी दिलचस्प लगता है, लेकिन असल में ये खतरनाक नतीजों वाला साबित हो सकता है। फर्जी वोटिंग होती है फर्जी मतदान पहचान पत्र से, इसलिए उसे आधार से जोड़ने की बात हो रही है। लेकिन जब Aadhar card ही फर्जी होगा तो बोगस वोटिंग घटेगी नहीं बल्कि बढ़ जाएगी। आर टी आई में मिले जवाब बताते हैं कि दो हज़ार चौदह पंद्रह में आठ करोड़ फर्जी आधार नंबरों का पता चला था, यानी उस समय तक देश में आठ करोड़ फर्जी Aadhar card बनाए जा चुके थे। आर टी आई में यह भी जानकारी मिली थी कि Aadhar card के डेटा में हेराफेरी की पूरी गुंजाइश है। हमारे देश में पवन पुत्र हनुमान तक का Aadhar card बनाया जा चुका है और वो भी बाकायदा फोटो के साथ। इतना ही नहीं, टॉमी सिंह के नाम से एक कुत्ते तक का Aadhar card बनाया जा चुका है। इस तरह से करोड़ों फर्जी Aadhar card हमारे देश में मौजूद हैं और रोजाना फर्जी Aadhar card भी बन रहे हैं। इसलिए जो Aadhar card खुद ही सिक्योरिटी के मामले में फिसड्डी है, वो वोटर के पुख्ता होने की गारंटी कैसे दे सकता है? एक्सपर्ट्स का मानना है कि Aadhar card को वोटर आईडी से जोड़ने से फर्जीवाड़ा घटेगा नहीं बल्कि बढ़ेगा, क्योंकि इससे करोड़ों फर्जी Aadhar card होल्डर्स को भी वोट देने का मौका मिल सकता है। जिस तरह से फर्जी Aadhar card बनते हैं, वैसे ही फर्जी वोटर कार्ड भी बनते हैं। इसलिए कोई भी रिश्वत देकर Aadhar card के साथ साथ वोटर आईडी कार्ड भी बनवा सकता है और आसानी से वोट देने के अधिकार को हासिल कर सकता है। Aadhar card भारत में रहने वाले शरणार्थियों को भी जारी किए गए हैं, इसलिए एक्सपर्ट्स को यह भी डर है कि चुनाव में ऐसे शरणार्थियों के फर्जी पहचान पत्र बनवाकर कोई पार्टी या नेता उनसे अपने पक्ष में वोटिंग करवा सकता है।
अगर सरकार की बात मान भी लें कि इससे फायदा होगा, तब भी आधार और वोटर आईडी को जोड़ने वाली लिंकिंग प्रोसेस में गलतियों की भरमार होगी और लाखों करोड़ों लोगों को वोटिंग अधिकार से दूर कर दिया जा सकता है। मैं ये बातें हवा हवाई नहीं कर रहा हूं, क्योंकि अभी तक का अनुभव तो यही बताता है। दो हज़ार पंद्रह में आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में National Electoral Roll Purification and Authentication Programme नाम से एक पायलट प्रोजेक्ट चलाया गया था, जिसमें आधार नंबरों को वोटर आईडी से लिंक किया गया था। दो हज़ार अठारह में जब इन दोनों राज्यों की मतदाता सूचियां प्रकाशित हुई तो उनमें बड़ी संख्या में मतदाताओं के नाम गायब थे। तेलंगाना में करीब तीस लाख और आंध्र प्रदेश में इक्कीस लाख से ज्यादा लोगों के नाम वोटर लिस्ट से कट चुके थे। तेलंगाना और विधानसभा चुनावों से पहले हंगामा मच गया। हजारों लोगों को उसी दिन पता चला कि मतदाता सूची में उनका नाम ही नहीं है, वो भी बिना किसी पूर्व सूचना के। आर टी आई दस्तावेजों से पता चलता है कि जब आधार को वोटर आईडी से जोड़ा गया था तब इस प्रक्रिया के लिए कोई डोर टू डोर वेरिफिकेशन नहीं किया गया था, बस एक डी डुप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया गया था। यानी हो सकता है कि जब आप वोट डालने जाएंगे तो वहां लिस्ट में आपका नाम ही ना मिले। यानी एक झटके में लाखों करोड़ों लोगों का मताधिकार छीना जा सकता है, क्योंकि इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि डोर टू डोर वेरिफिकेशन होगा और जो जेन्युइन मतदाता हैं उनको उनके मताधिकार को सुनिश्चित किया जाएगा, उसकी गारंटी दी जाएगी। जरूरी सेवाओं को Aadhar से जोड़ने में भयंकर गलतियां हुई हैं और वो साबित भी हुई हैं। सत्रह मार्च दो हज़ार अठारह को आधार कार्यक्रम को चलाने वाले भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण ने सुप्रीम कोर्ट में माना था कि सरकारी सेवाओं के लिए आधार ऑथेंटिकेशन बारह फीसदी तक नाकामयाब रहता है। उदाहरण के तौर पर झारखंड में एक अध्ययन में पाया गया कि दो हज़ार सोलह से दो हज़ार अठारह के बीच आधार से जोड़ने के दौरान फर्जी मानकर रद्द किए गए नब्बे फीसदी राशन कार्ड सही थे। यानी सरकार राशन कार्ड और मनरेगा पहचान पत्र वगैरह तक को सही ढंग से लिंक नहीं कर पाई और इससे लाखों लोग अपने अधिकारों से ही वंचित रह गए। ऐसे में अगर वोटर आईडी को aadhar card से जोड़ने की प्रक्रिया का सही ढंग से पालन नहीं हुआ तो आबादी के बड़े हिस्से को अपने मताधिकार से वंचित होना पड़ सकता है। दो हज़ार उन्नीस में आधार डेटाबेस में सेल्फ रिपोर्टेड एरर चुनावी डेटाबेस की गलतियों की तुलना में डेढ़ गुना ज्यादा थे। यानी फर्जी aadhar card फर्जी वोटर से भी ज्यादा हैं। ऐसे में फर्जीवाड़े को कैसे रोका जाएगा? जब बाढ़ ही टूट चुकी होगी तो भला फसल को आवारा पशुओं से कौन बचाएगा?
अब तक आप समझ चुके होंगे कि Aadhar card खुद ही सुरक्षित नहीं है, ऐसे में फर्जीवाड़े की आशंका से इनकार नहीं किया जा सकता और हो सकता है कि कुर्सी हथियाने के लिए सरकारें या पार्टियां खुद ही हेराफेरी में लग जाएं। एक्सपर्ट्स को यह भी डर सता रहा है कि हो सकता है किसी क्षेत्र में विरोधी वोटर्स को जानबूझकर मतदाता सूची से बाहर करा दिया जाए। ऐसा भी हो सकता है कि फर्जी Aadhar card और वोटर आईडी कार्ड बनवाकर उन्हें लिंक करा दिया जाए और फिर वोट डलवा दिए जाएं। आधार के डेटा में आपकी सारी जानकारी होती है। आजकल ईमेल और मोबाइल नंबर भी आधार के साथ रजिस्टर होते हैं। इसी रजिस्टर नंबर या फिर ईमेल से आप सोशल मीडिया भी चलाते हैं और वहां अपनी पसंद के नेता और पार्टी के बारे में लिखते पढ़ते हैं, सर्च भी करते हैं। तो ऐसे में सोशल मीडिया कंपनियां सरकार के साथ गठजोड़ करके आपको एक खास नेता या पार्टी से जुड़ी सामग्री दिखा सकती हैं और आपके वोट को प्रभावित कर सकती है। दो हज़ार उन्नीस में कैम्ब्रिज एनालिटिका केस में साबित हो चुका है कि फेसबुक ने एक खास पार्टी के प्रति लोगों को प्रभावित करने के लिए उनकी निजी जानकारी का इस्तेमाल किया और उन्हें उसी पार्टी का कंटेंट ज्यादा दिखाया। वोटर की प्रोफाइलिंग करके उन्हें प्रभावित किया जा सकता है और भारत में भी ये साबित हो चुका है, क्योंकि हमें ये पता चल चुका है कि कैसे फेसबुक और ट्विटर जैसी सोशल मीडिया कंपनियों ने जानबूझकर नफरत फैलाने वाले बीजेपी नेताओं के अकाउंट पर कोई कार्यवाही नहीं की। इसलिए खतरा बड़ा है और बीजेपी पर दो हज़ार इक्कीस के पुदुचेरी विधानसभा चुनाव में मतदाताओं के आधार से जानकारी चुराने की जांच हो रही है। आरोप है कि बीजेपी ने आधार में दर्ज जानकारी चुराकर लोगों के वोट प्रभावित करने की कोशिश की है। ऐसे में इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि भविष्य में ऐसा नहीं होगा। बायोमेट्रिक डेटा में भी गड़बड़ी मुमकिन है, क्योंकि जैसे बहुत बार उन लोगों के फिंगरप्रिंट मैच नहीं होते जो हाथों से बहुत मेहनत करने का काम करते हैं। पत्थर तोड़ने वाले या खुदाई करने वाले मजदूरों के फिंगरप्रिंट एक जैसे नहीं रह सकते। ऐसे में उनके वोटिंग राइट्स के छिनने का खतरा बढ़ जाएगा। आधार और वोटर आईडी को जोड़ने से सरकारी झंझट भी बढ़ जाएगा, क्योंकि चुनाव आयोग एक स्वतंत्र संस्था है और Aadhar card भी एक अलग संस्था है। कोई गड़बड़ी हुई तो चुनाव आयोग कह देगा कि आधार के दफ्तर जाओ और आधार वाले कह देंगे कि चुनाव आयोग के पास जाओ। इससे खासकर गरीब आवाम को काफ़ी मुश्किल हो सकती है, क्योंकि अक्सर हमारे अलग-अलग सरकारी कार्ड जैसे voter आईडी, पैन card और Aadhar card में हमारे नाम की spelling, last name, first name वगैरह अलग-अलग हो सकते हैं। कई बार इसमें हमारी कोई गलती नहीं होती, लेकिन फिर भी हमें करेक्शन कराने में बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। यानी कुल मिलाकर नुकसान ज्यादा है और फायदे कम हैं, लेकिन फिर भी मोदी है तो मुमकिन है। उम्मीद है आज के इस विश्लेषण से आपको इस पूरे मामले पर राय बनाने में आसानी हुई होगी। आपका इस बारे में क्या सोचना है कमेंट में लिखें और हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। साथियों, मेरा नाम समीर चौहान है और इस वीडियो स्टोरी में मेरी मदद कर रहे हैं मेरे सहयोगी मोहित और अजरा। अगले वीडियो में मिलते हैं साथियों।